अगर आप सब cs rank का हर एक मैच जीतना चाहते हो और आप चाहते हो कि cs rank में आप भी ग्रैंड मास्टर पुश करो तो आप सबके लिए करेक्टर combination चूज करना एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Because without best character combination के आप सब cs rank में कोई भी मैच आसानी से नहीं जीत पाओगे। That's why तुम सबकी इस प्रॉब्लम को देखते हुए तुम्हारा भाई ये वीडियो लेके आ चुका है। देखिए, एक स्क्वाड के अंदर चार करेक्टर combination होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। टीम के हर एक बंदे के अंदर अलग अलग स्किल्स होनी ही चाहिए। जैसे कि अगर आपकी टीम का एक बंदा रशर है तो दूसरा बंदा रिकवरर होना चाहिए और तीसरा बंदा लोकेशन डिटेक्टर होना चाहिए, ताकि ये सब मिलके आपस में कोऑर्डिनेशन बना सके एंड हर एक मैच को बूया कर सके। सो दोस्तों, हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं चार बेस्ट कैरेक्टर combination के बारे में, जिनमें से पहला कैरेक्टर combination है लोकेशन डिटेक्टर। दोस्तों, अगर आप सब लोगों को एनिमी की लोकेशन पता होगी तो आप उनके ऊपर आसानी से रश कर पाओगे एंड अगर वो डैमेज है और वो रिकवर करना चाहते हैं तो आप उनकी लोकेशन को फाइंड आउट करके उनके ऊपर रश कर सकते हो एंड पूरी टीम को खत्म कर सकते हो। लोकेशन डिटेक्टर combination के अंदर आपको सबसे पहले एक्टिव स्किल के अंदर रखना है क्लू। आप सबको क्लू की एबिलिटी तो पता ही होगी और अगर आप लोगों को क्लू की एबिलिटी पता नहीं है तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ, क्लू काम करते हैं कुछ इस तरीके से। अगर एनिमी स्क्वाट या फिर प्रोन पोजीशन के अंदर नहीं है तो पैंसठ मीटर के अंदर अंदर आपको उसकी लोकेशन के बारे में पता चल जाएगा, वो भी सिर्फ दस सेकंड के लिए। बाकी के जो तीन पैसिव स्किल स्लॉट बच जाते हैं उनमें से पहले नंबर पर अंदर आप लोगों को यूज करना है शिरो का। अब इस करैक्टर की एबिलिटी ये है कि जैसे ही आप किसी भी बंदे के ऊपर ग्रेनेड फेंकने के लिए जाते हो और वो बंदा आपके ऊपर फायर कर देता है तो आप लोगों को उसकी एडजस्ट पोजीशन के बारे में पता चल जाएगा, जिसकी वजह से आप उसकी लोकेशन को डिटेक्ट करके उसके ऊपर ग्रेनेड फेंक सकते हो और उसको डाउन कर सकते हो। शिरो को यूज करने के बाद आपको यूज करना है ओथो करेक्टर का, क्योंकि जैसे ही आप ग्रेनेड से एनिमी को डाउन करोगे तो ओथो की हेल्प से उसके पास जितने भी एनिमी होंगे, उसके बाद जितने भी टीममेट होंगे, उन सब के बारे में, लोकेशन के बारे में आप लोगों को पता चल जाएगा एंड आप सब उन टीममेट्स को आसानी से किल कर पाओगे। एंड आखिर में जो करेक्टर स्लॉट बच जाता है आप उसके अंदर मोको का यूज कर सकते हो। अब ये तो था हमारा लोकेशन डिटेक्टर combination, बट अभी हम बात करने वाले हैं रशर combination के बारे में। तो दोस्तों, रशर combination के अंदर सबसे पहला करेक्टर जो आप लोगों को यूज करना है वो है दशा। इस करेक्टर की स्किल ये है कि जैसे ही आप एनिमी को डाउन कर देते हो तो उसी टाइम आपका rate of fire and movement speed increase हो जाता है और एक रशर प्लेयर के लिए movement speed and rate of fire increase होना मतलब तबाही, भाई साहब बिल्कुल तबाही कर देगा वो प्लेयर। एंड रश करते टाइम अगर आपके ऊपर थोड़ा बहुत डैमेज हो जाता है तो उसको रिकवर करने के लिए आप लोग जोटा करेक्टर को as a second character use कर सकते हो, इससे आपकी एचपी थोड़ी बहुत रिकवर हो जाएगी। नेक्स्ट कैरेक्टर स्लॉट के अंदर आप कोई भी एक्टिव रशर यूज कर सकते हो, जैसे कि वुंगकोंग, सांतनो, तात्सुआ और भी बहुत सारे करेक्टर जो आप लोगों को एग्रेसिव लगे और एक्टिव हो। एंड लास्ट में आप सबको यूज करना है ओथो करेक्टर का, जिसकी स्किल के बारे में मैंने आप लोगों को बता दिया। बाय the way दोस्तों, अगर आप सब इस चैनल पे न्यू आए हो तो प्लीज यार इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेलेक्ट कर लेना। एंड अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर देना एंड वीडियो को लाइक जरूर कर देना। दोस्तों, अभी हम बात करने वाले हैं हमारे तीसरे नंबर कैरेक्टर combination के बारे में, जिसका नाम है न्यू कैरेक्टर combination. एंड इस कैरेक्टर combination के अंदर हम सबसे पहले यूज करने वाले हैं जाइनी कैरेक्टर का। इस कैरेक्टर की खासियत ये है कि जब भी आप इसकी एबिलिटी को ऑन करते हो तो आप लोगों को 50 एक्स्ट्रा एचपी मिल जाएगी। एंड साथ में अगर आप इसकी एबिलिटी को ऑन करके कोई भी मेडकिट यूज़ करोगे ना तो आप लोगों को पिचहत्तर परसेंट एच पी एक्स्ट्रा मिलने वाली है। जैसे कि नॉर्मली मैं आप लोगों को बताऊं, अगर एक मेडकिट से आप लोगों को हंड्रेड एच पी रिकवर होती है तो इस एबिलिटी को ऑन करके आप लोगों को वन सेवेंटी फाइव मतलब कि सेवेंटी फाइव एच पी एक्स्ट्रा मिलने वाली है। एंड ये जो एबिलिटी है इनहेलर के ऊपर भी वर्क करेगी। जैसे कि अगर आपका इनहेलर आप लोगों को पंद्रह एच पी तक देता है तो इससे आपकी पिचहत्तर परसेंट मतलब कि पंद्रह का पिचहत्तर परसेंट और इंक्रीज हो जाएगा, जिससे आपका इनहेलर भी वर्क करेगा। तो भाई ये थी इसकी करैक्टर की एबिलिटी। एक्टिव स्किल को यूज करने के बाद आपको यूज करना है तीन पैसिव स्किल्स का, जिसमें से पहले आपको यूज करना है फोर्ड करैक्टर का, जिससे ये होगा कि इन्हीं में अगर आप लोगों को डैमेज देता है तो फोर्ड करैक्टर आपको तीन सेकंड में तीन एचपी रिकवर करके दे देगा। उसके बाद आपको यूज करना है दशा का, जिससे ये होगा कि जैसे ही आप किसी भी इनिमी को डाउन करोगे तो आपका movement speed बारह percent and rate of fire अठारह परसेंट इंक्रीज हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको यूज करना है ओथो करैक्टर का, जिसके पास दो एबिलिटीज है। पहली एबिलिटी ये है कि जैसे ही आप किसी भी एनिमी को डाउन करते हो तो आपको उसके बीस मीटर एरिया के अंदर जितने भी टीममेट्स होंगे उनकी लोकेशन के बारे में पता चल जाएगा एंड जितने भी टीममेट्स बीस मीटर के एरिया में होंगे उनकी मूवमेंट पच्चीस परसेंट तक डिक्रीज हो जाएगी, जिसकी जिसके कारण आप लोग उनके ऊपर रश कर सकते हो और उनको डाउन कर सकते हो। तो मैंने आप लोगों को अभी तक तीन बेस्ट करैक्टर कॉम्बिनेशन के बारे में बता दिया है, लेकिन अभी मैं आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट करैक्टर कॉम्बिनेशन के बारे में बताने वाला हूं, जिसका नाम होने वाला है एचपी रिकवरर। अगर आप सब cs rank खेलते टाइम एचपी को लेकर बहुत ही ज्यादा सीरियस रहते हो तो इस करैक्टर कॉम्बिनेशन का यूज करके आप लोगों को एचपी को टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, ताकि जब भी आपके ऊपर डैमेज पड़े तो आपकी वही एचपी वापस से रिकवर हो जाए और आप बन जाओ एचपी के किंग। तो एचपी रिकवरर के अंदर आप लोगों को सबसे पहले यूज करना फोर्ड एबिलिटी का, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया था कि डैमेज पड़ने पर तीन सेकंड के अंदर आप लोगों को तीस एचपी रिकवर करके दे देगा। एंड उसके बाद आप लोगों को यूज करना सेकंड करैक्टर, जिसका नाम होने वाला लियोन। एंड इसकी एबिलिटी कुछ इस तरीके से है, ये कुछ सेकंड तक वेट करता है, डैमेज पड़ने के बाद कुछ सेकंड तक वेट करेगा जब तक आपका फोर्ड करैक्टर तीस एचपी दे देगा, उसके बाद ये अपने एचपी देना स्टार्ट करेगा एंड ये लगभग आपको सिक्सटी एचपी प्रोवाइड करेगा। एंड थर्टी फोर्ड करैक्टर की एंड लियोन करैक्टर की सिक्सटी एचपी मिलाकर आप लोगों के पास नाइन्टी एचपी एक्स्ट्रा हो जाएगी डैमेज पड़ने के बाद। तो आप लोग Leon character and as a second character use कर सकते हो। एंड उसके बाद एक्टिव स्किल के अंदर आप कोई भी हीलिंग करैक्टर यूज कर सकते हो, जैसे कि के हो गया या फिर आलोक हो गया, जो आपकी एचपी रिकवर कर देगा एंड बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। और लास्ट स्लॉट के अंदर आप सब जोटा करैक्टर का यूज कर सकते हो, जो आप लोगों को ट्वेंटी एचपी रिकवर करके देगा आफ्टर डैमेज। तो ये था हमारा चार बेस्ट करैक्टर कॉम्बिनेशन का वीडियो। अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को like, share, comment and channel को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को एंजॉय करते रहिए।